हेलो, आज अपन lightning sorry sphere gap lightning arrester के बारे में समझेंगे कि sphere Gap lightning arrester की construction क्या होती है और वो वर्क कैसे करता है। बहुत ही सिंपल सा lightning arrester है। इन सब में जितने अभी अभी तक अपन ने पढ़े उन सब में से शायद यही सबसे ज़्यादा सिंपल होगा। तो देखिए, सबसे पहले तो अपन ये ट्रांसफार्मर है, जिस अपन को पता है lightning arrester अपने टर्मिनल इक्विपमेंट को प्रोटेक्ट करता है, मेनली ट्रांसफार्मर, ठीक है। तो ये देखो अपना ट्रांसफार्मर है, ये अपना कनेक्ट है किससे, यहाँ पे लाइन से, लाइन टर्मिनल से कनेक्ट है। अब इसको अपन को प्रोटेक्ट करना है किससे, सर्जेस और ट्रांजाइंट से। तो सर्जेस और ट्रांजाइंट लाइन से आने वाली है, तो अपन ट्रांसफार्मर के टर्मिनल और लाइन के टर्मिनल के बीच में क्या लगा देते हैं अपना lightning arrester. ये है अपना sphere Gap lightning arrester, जिसका एक एंड तो लाइन से कनेक्ट होता है और दूसरा एंड अपन क्या कर देते हैं, ग्राउंड, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एक चोक कोइल लगाई गई है। अब ये चोक कोइल का मैं फंक्शन आपको बता देता हूँ। देखो यहाँ से अगर लाइन में सर्ज आया अपने या ट्रांजाइंट वोल्टेज आया तो यहाँ से हैवी करंट फ्लो होगा। अब जो ट्रांजाइंट और सर्ज होती है उसकी फ्रीक्वेंसी बहुत ज़्यादा हाई होती है, और अपन को पता है जो चोक कोइल होती है वो उसकी एक इंडक्टेंस होती है, और जो इंडक्टिव रिएक्टेंस होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू फ्रीक्वेंसी है। मतलब सर्जेस के टाइम फ्रीक्वेंसी हाई होगी तो इंडक्टिव रिएक्टेंस भी क्या हो जाएगी, बहुत ज़्यादा हाई होगी, ठीक है। तो यहाँ पे अगर इंडक्टिव रिएक्टेंस बहुत ज़्यादा हाई होगी तो वो करंट को यहाँ से ब्लॉक करेगा और करंट के पास सिर्फ एक ही रास्ता होगा कि वो lightning arrester के थ्रू फ्लो होता हुआ अपने ग्राउंड में जाए, ठीक है। इतनी तो इसकी मैकेनिज्म है, अब मैं आपको इसके बारे में समझा देता हूँ कि lightning arrester वर्क कैसे करता है। तो देखो सबसे पहले तो इसमें एक एंड लाइन से और दूसरा एंड ग्राउंड से मैंने आपको बता ही दिया, दो स्पेयर होते हैं और स्पेयर के बीच में कुछ गैप होता है कि नॉर्मल ऑपरेटिंग कंडक्ट इतना गैप होता है कि नॉर्मल ऑपरेटिंग कंडीशन में तो ये वो आर्क ना बने, लेकिन जब जैसे ही सर्जिज आए या एबनॉर्मल वोल्टेज कंडीशन आए यहाँ पे आर्क बन जाए, ठीक है, ठीक है। और जो मीडियम होता है यहाँ पे इन दोनों गैप के बीच में वो होती है एयर होती है। अब देखो ये मैंने आर्क ऐसे ऊपर की तरफ बना रखी है, ठीक है। तो आपको जैसे मैंने पहले भी बता चुका है कि अगर ओवर वोल्टेज आया तो यहाँ की जो एयर है वो आयोनाइज करेगी और आर्क बनेगी, और आर्क बनेगी तो एक करंट करंट को कंडक्टिंग मीडियम मिलेगा और वो सीधा यहाँ से फ्लो होता हुआ उसके थ्रू ग्राउंड में चला जाएगा। अब ये देखो ये आर्क ऊपर की तरफ क्यों हुई हुई है, तो ये इंटरप्ट करने के लिए बता रखी है मैंने कि ये इंटरप्ट कैसे होती है। तो देखो सिंपल सी बात है, जैसे यहाँ पे आर्क बनेगी, ठीक है, तो यहाँ की जो एयर होगी वो हीट करेगी। अब जो ही, हीटेड एयर होती है वो पता है अपन को ऊपर उठेगी, तो वो अपने साथ क्या इस आर्क को भी ऊपर की तरफ उठाएगी, ठीक है। एयर के साथ ये आर्क भी ऊपर की तरफ जाएगी और जैसे जैसे ज़्यादा एयर हीट होती जाएगी ये और ऊपर की तरफ जाती जाएगी और एक पॉइंट ऐसा आ जाएगा कि ये इंटरप्ट हो जाएगी, टूट जाएगी और सर्किट ब्रेकर सर्किट ब्रेक खत्म हो जाएगा, ठीक है, और अपने नॉर्मली वर्क करने लग जाएगा। तो देखिए मैंने इसके बारे में ये थ्योरी भी लिख रखी है, air gap is provided between two different sphere, ठीक है, ये मैंने आपको बता दिया था, दोनों स्पेयर के बीच में एयर गैप है, adjusted such a way that spark does not occur at normal operating voltage. यहाँ पे नॉर्मल ऑपरेटिंग वोल्टेज लिखना भूल गया, क्योंकि अपन चाहते हैं कि स्पार्क ना हो नॉर्मल ऑपरेटिंग वोल्टेज पे, तो इस हिसाब से जो गैप है उसको अपन ने एडजस्ट किया है, ठीक है। अब ये मैंने बता दिया, एक एंड स्पेयर का कनेक्ट है लाइन से और दूसरा कनेक्ट है ग्राउंड से। स्पेसिंग जो है दोनों स्पेयर्स के बीच में बहुत ज़्यादा स्मॉल है ये पॉइंट। ये चोक कॉइल का बता दिया है ना, वो किसके बीच में इंसर्टेड है, face winding of the transformer, ठीक है, और दूसरा लाइन टर्मिनल के बीच में ये चोक कॉइल है, यही चीज़ मैंने लिख रखी है। Choke coil inserted between the face winding transformer and spare is connected to the line, ठीक है। आर्क, अब जो लास्ट पॉइंट मैंने बताया था उसको मैं रीड करके बता दूँ। The arc will travel up the sphere as the heated air near the arc tend to rise upward. जो आर्क है वो जो स्पेयर में जो आर्क बनी है वो क्या करेगी, ऊपर की तरफ जाएगी, क्योंकि आर्क की वजह से एयर हीट करेगी और हीट हीटेड एयर जो है अपन को पता है ऊपर की तरफ हिटती है, है ना। अब ये जो heated air tend to rise upward and lengthening till it interrupted automatically, ठीक है ना। अब ये हीटेड एयर ऊपर जाएगी और इस आर्क को भी अपने साथ लेके जाएगी और इसकी लेंथनिंग करेगी, इसको चौड़ा वो उठाएगी, ठीक है। और ये कब तक उठाती रहेगी, जब तक ये इंटरप्ट ना हो जाता, मतलब तब तक नहीं उठाती रहेगी, मतलब जैसे जैसे ऊपर करेगी तो एक पॉइंट आएगा, आ, एक पॉइंट ऐसा आएगा कि जो आर्क है वो ऑटोमेटिकली क्या होगी, इंटरप्ट हो जाएगी। तो ये था सिंपल सा sphere Gap lightning arrester के बारे में। Thank you.